Wait wait wait, don't skip the video. तीन से चार मिनट लूँगा, पर बहुत तगड़ी technology के बारे में बताने वाला हूँ जो कि फ्यूचर बदलने वाली है। आपने बचपन में फ्लाइंग कार्स, teleportation के बारे में पढ़ा होगा और ये सारा कुछ पॉसिबल होने वाला है, और वो भी अगले चार से पाँच सालों के बीच में। किस technology के साथ इस video में बताऊंगा। Hi, this is Ayush and you are watching the Ayush Show. Technology का नाम है मरकुरी इंजन। असल में technology अब नई नहीं है, बहुत बहुत पुरानी है। रामायण और महाभारत में भी यूज़ हुई है। pushpaka vimana के बारे में सुना होगा, उसमें मरकुरी इंजन थे। So how the technology works. तो ये ऋग्वेद ने बताया हुआ है कि काफ़ी साइलेंट प्लेन्स होते थे और इनमें मरकुरी इंजन यूज़ करते करे होते थे। इनके काफ़ी ब्लूप्रिंट्स वगैरह भी उसमें डिफाइंड हैं। तो technology वर्क कैसे करती है? अब सबको पता है मरकुरी जो है वो लिक्विड मेटल होता है, तो इसको स्टील टॉर्च में रख देते हैं जिसमें रिवर्स मैग्नेटिक फील्ड होती है। उसके बाद जिसके कारण वो फ्लोट करनी शुरू कर जाती है, मरकुरी जो है वो फ्लोट करती है। उसके बाद मरकुरी की स्पीड को बढ़ाया जाता है और उस, उसकी स्पीड को 500,000 की आरपीएम तक लेकर जाते हैं। जब एक बारी वो 500,000 की आरपीएम तक पहुंच जाती है, उसके बाद वो टॉर्च का जो प्रेशर है वो इंक्रीज़ करना शुरू कर देते हैं और उसको 250,000 के प्रेशर तक इंक्रीज़ करते हैं, जिसके कारण एक एंटी ग्रेविटी बबल क्रिएट होता है। जो एंटी ग्रेविटी बबल है वो प्रॉपर 100% एंटी ग्रेविटी नहीं है, पर वो 70% तक एंटी ग्रेविटी बबल क्रिएट करते हैं, जिसके कारण उसके रेडियस में जो भी मटेरियल आता है उसका वेट और मास 70% तक कम हो जाता है। पर इसमें ध्यान देने वाली बात यह है, ये अभी technology की स्टार्टिंग है, अभी स्टार्ट ही करा है इन्होंने इसके ऊपर रिसर्च करना। इसको 100% तक भी लेकर जाया जा सकता है। It is just the starting. ये time travel, teleportation, flying car सारा कुछ क्रिएट कर सकता है। और भी बहुत टेक्नोलॉजीज़ हैं जो इसके से हम बना सकते हैं। मार्स तक जाना हो, कोई भी बाहर के प्लानट तक जाना हो, space ट्रैवल करना हो, सबसे ज़्यादा फ्यूल कंजप्शन किसके कारण होता है? वेट के कारण। अगर हम किसी चीज़ का वेट ही रिड्यूस कर सकते हैं तो हम, क्योंकि अर्थ की ग्रेविटी को पार करना सबसे मुश्किल काम होता है किसी भी रॉकेट के लिए। Share this with your engineer and scientist friends जिनको ये जानने की ज़रूरत है, और इससे वो नई नई टेक्नोलॉजीज़ बना सकते हैं। हो सकता है तुम्हारे साइंटिस्ट या इंजीनियर फ्रेंड्स इस technology को आगे लेकर जाएं। उनके साथ शेयर करो, उनको बताओ कि ऐसी technology पे काम चल रहा है। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इसके बारे में। आपका क्या थॉट्स हैं, आपको कैसी लगी ये technology, आप, आपको क्या लगता है हम इस technology से फ्यूचर में कर सकते हैं? कमेंट्स में बताओ। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। मैं आपको कोई भी फ्यूचर में अपडेट आएगा इस technology के ऊपर मैं आपको इसी चैनल पे बताऊंगा। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो कैसी लगी technology और किन किन फ्रेंड्स को आपको लगता है कि आप पता होना चाहिए।